नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेफ़ धीरज और आज हम टॉपिक ले रहे हैं मैन पावर का। आपको cloud kitchen के लिए मैन पावर कहाँ से लेनी है, मैन पावर क्या होती है और आपकी मैन पावर कॉस्ट क्या होनी चाहिए। मतलब कि अगर आप 1 लाख रुपए सेल कर रहे हैं अपने रेस्टोरेंट की तो आपको कितना अपने मैन पावर के ऊपर खर्च करना चाहिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो कि हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी सारी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी अपने आने वाले स्टार्टअप के लिए। सबसे पहले मैन पावर होता क्या है? आपके रेस्टोरेंट में, आपके cloud kitchen में, आपके टेक अवे में जो भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली फिजिकली काम आके करता है या मेंटली काम आके करता है, वो आपकी मैन पावर होती है। इसमें आपको अपने आप को भी इंक्लूड करना है अगर आप काम करते हो। आपके फैमिली का कोई भी मेंबर, चाहे आपके डैडी हों, चाहे 1 घंटे के लिए 2 घंटे के लिए आके बैठ रहे हों, या कोई भी आपका कोई भी और फैमिली मेम्बर हो, आपका भाई हो, ब्रदर हो, वो आपके पास कुछ घंटों के लिए आके बैठता है आपके, जब आप नहीं होते हैं तो वो भी कंसीडर होता है मैन पावर के तौर पे। अब यहाँ आप लोगों को मंथली पे करते हो, किसी को वीकली पे करते हो, या फिर किसी को आप घंटों के हिसाब से पैसा पे करते हो। तो ये सारी चीज़ें आपकी मैन पावर के अंदर आती है। मैन पावर के तौर पर आप अपने cloud kitchen में शेफ्स हायर करते हो, आप हेल्पर्स हायर करते हो, आप क्लीनिंग स्टाफ हायर करते हो, आप कैशियर हायर करते हो, आप मैनेजर्स हायर करते हो, या फिर आप डिलीवरी बॉयज़ हायर करते हो। ये सारे आपकी मैन पावर के अंदर आती हैं। अब आपको मैन पावर जब भी स्टार्टिंग होती है तो आपको मैन पावर ढूंढने में काफ़ी डिफ़िकल्टीज होती है। आप कई सारे हथकंडे अपनाते हैं, तो आप उनमें से मैंने कुछ 6 लगभग उन हथकंडों को लिख के रखा है, पॉइंट्स बना के रखे हैं, जिनको कि मैं आपको बताने वाला हूं। और इन सभी के कुछ ना कुछ फ़ायदे और सबके कुछ ना कुछ नुकसान भी हैं। ऐसा नहीं है कि जो भी मैं आपको तरीके बता रहा हूँ उनका सिर्फ फ़ायदा हो, कुछ नुकसान भी हो सकता है, मॉनेटरी हो सकता है या फिर किसी और तरीके से। तो मैं आपको वो एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहले जब भी हम लोग cloud kitchen स्टार्ट करते हैं तो हम मैन पावर की बात करते हैं। तो मैन पावर में सबसे पहले आप खुद भी एज अ मैन पावर काम कर सकते हैं, एज अ शेफ़ काम कर सकते हैं वहाँ पे, या फिर एज अ मैनेजर काम कर सकते हैं। अब हम cloud kitchen की बात कर रहे हैं तो स्पेशली यहाँ पे हम लोग शेफ़ की ही बात लेते हैं, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट हमारे cloud kitchen में सिर्फ शेफ़ का ही होता है। क्योंकि जितने भी लोगों से मैं बात करता हूँ सब बोलते हैं कि फूड मेरा पैशन है, खाने के लिए ही मैं एक cloud kitchen खोलना चाहता हूँ, क्योंकि खाने से मेरा बहुत ज़्यादा जुड़ाव है। अगर आपका खाने से इतना ज़्यादा जुड़ाव है तो आपको ही खाना बनाना चाहिए और आपको ही अपने cloud kitchen को रन करना चाहिए। इससे होगा क्या, आपकी मैन पावर की कॉस्ट बहुत ज़्यादा बच जाएगी, क्योंकि शेफ़ लोग बहुत सारी तनख्वाह लेते हैं, बहुत ज़्यादा तनख्वाह लेते हैं वो लोग, हम भी बहुत ज़्यादा तनख्वाह लेते हैं, ठीक है सर। तो उसके बाद आप ऑपरेशंस को अच्छे से देख पाएंगे, आपकी क्वालिटी मेंटेन हो पाएगी।
आपके ऑपरेशन अच्छे से रन हो पाएंगे। पर यहाँ पे ड्रॉबैक होगा क्या, यहाँ पे आप ऑपरेशंस में इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हो कि आप बाकी चीज़ें नहीं देख पाते हो, आप अपनी मार्केटिंग नहीं देख पाते हो, आपकी फ्यूचर प्लानिंग आप नहीं कर पाते हो, आपकी जो स्ट्रेटजीज बनानी होती है वो आप नहीं कर पाते हो। तो बाद में लॉन्ग रन में जाके आपको कहीं ना कहीं उसका नुकसान होने लगता है। तो ये हो गया पहला तरीका। दूसरा तरीका यहाँ है, आप किसी भी एक मैन पावर एजेंसी का सहारा ले सकते हैं। कई सारी मैन पावर एजेंसीज़ हैं, आप नेट पे जाके छानेंगे तो आपको करोड़ों के भाव में मिल जाएगी, बहुत सारी हैं इतनी। आप उनको पैसा पे करके आप वहाँ से मैन पावर हायर कर सकते हो। कहीं पे आपसे एक सैलरी ली जाती है, फिर हर महीने आपको उनके सैलरी जो भी आप पे करें उसका कुछ हिस्सा अपनी एजेंसी को देना पड़ता है और वो आपके लिए मैन पावर हायर करते हैं। यहाँ पे नुकसान यही होता है कि आपको पैसा देना पड़ता है, उनको रेगुलरली देना पड़ता है, क्योंकि वो काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट चार्ज करते हैं। ये नहीं कि आप एक 50,000 का शेफ़ ढूंढ रहे हैं और आपसे वो सिर्फ 2,000 रुपये चार्ज करें, वो भी आपसे काफ़ी अच्छा खासा पैसा लेते हैं। अब फ़ायदा यहाँ पे होता है कि आपको इतना माथा पेची करने की ज़रूरत नहीं होती, आपको ईजिली अच्छे शेफ़्स अवेलेबल हो जाते हैं। तीसरा पॉइंट यहाँ पे आता है रेफरेंसेस का। अगर आप ऑलरेडी cloud kitchen रन कर रहे हैं तो आप जो भी एम्प्लॉय है उनको बोल सकते हैं कि भैया आप अपने रेफरेंस से किसी को बुला के ले आइए, या आपके फ्रेंड सर्कल में, आपके फैमिलीज़ में जिनके ऑलरेडी रेस्टोरेंट्स चल रहे हैं तो आप उनकी भी हेल्प ले सकते हैं। आप उनसे भी बोल सकते हैं कि आपको किसी एक अच्छे शेफ़ की ज़रूरत है। अब यहाँ पे क्या होता है, अगर आपके पास मैन पावर आती है वो, तो एक तो आपका समय बच गया है यहाँ पे किसी के रेफरेंस से आपके पास आपके आ गए, दूसरा आपको किसी एजेंसी को पैसा देना नहीं पड़ गया। पर यहाँ पे नुकसान ये होता है कि आपकी जो एम्प्लॉयज़ आते हैं उनकी मोनोपोली होती जाती है, क्योंकि वो सारे ही एक ही बिरादरी के होते हैं, वो अपना एक गुट बना लेते हैं। अब यहाँ पे ये भी हो सकता है कि जिसको वो लेके आ रहे हों उसे इतना अच्छा काम नहीं आता हो, पर वो उसको आप लोगों के सामने इस प्रकार से प्रेजेंट करेंगे कि उसे बहुत काम आता है और आप उसे रख लेते हो, और पर वो इतना काम में इफ़ेक्टिव नहीं होता और आप कहीं ना कहीं वो आपकी जो प्रोडक्शन की जो क्वालिटी होती है उसको कम कर देता है। तो आपको यहाँ पे ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। इसके बाद जो नेक्स्ट है, आप प्रोफेशनल शेफ्स हायर कर सकते हो, जैसे कि हम लोग भी करते हैं। आप किसी एक प्रोफेशनल शेफ़ को स्टार्टिंग में हायर कर सकते हो, वो आपके पूरा मेन्यू रेडी कर देते हैं, आपकी रेसिपीज़ तैयार कर देते हैं, आपके जो जूनियर स्टाफ है उनको ट्रेनिंग दे देते हैं और उसका एक वो अच्छा अमाउंट लेके चले जाते हैं और आपके पास वो सारी रेसिपीज़ होती है। आप किसी उनके जगह किसी एक दूसरे शेफ़ को जो या फिर जो आप ऑलरेडी आपके यहाँ पे उनको ट्रेनिंग उन्होंने दी है उनको वहाँ पे अपॉइंट करते हो अपना हेड शेफ़, और वो ऑपरेशंस को रन करते हैं। तो इस तरीके से आप किसी एक प्रोफेशनल शेफ़ की मदद ले सकते हो। उसके बाद जो ऑलरेडी अगर आपका रेस्टोरेंट चल रहा है या कहीं और से आप एक पुराने हेल्पर को जो कि असिस्टेंट का काम कर रहा था उसे ला सकते हो, उसे आप as a new head chef अपने यहाँ ज्वाइन करवा सकते हो। आप कई सारे बंदों के ट्रायल्स ले सकते हो और उस पर आप लोग चेक कर सकते हो कि भैया इसे मेरे लिए ठीक है और आप उसे रख सकते हो।
सबसे लास्ट है यहाँ पे जो सबसे बड़ा फेमस मेथड मैं बोलूँगा वो है हमारी सोशल मीडिया का। आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन का प्रयोग कर सकते हो, व्हाट्सएप ग्रुप का प्रयोग कर सकते हो और वहाँ से अपने लिए मैन पावर हायर कर सकते हो। पर यहाँ से लगभग जो लास्ट वाला है इतना है तो बड़ा पॉपुलर, पर इतना इफेक्टिव मैंने देखा नहीं है। आधे से ज़्यादा इसमें चीज़ें फेक होती है। लोग पुरानी पुरानी 10-10 महीने पुरानी पोस्ट को रीपोस्ट कर देते हैं और आप जब कॉल करते हो तो सिर्फ आपका दिल ही टूटता है। आपके पास मैन पावर जो कि कैंडिडेट होता है उसका तो हमेशा दिल ही टूटता है, उसको कभी भी वो जॉब नहीं मिलती है। तो ये सारे जो मैंने मेथड बता दिए आपके, जिसमें कि आपको डू और डू, आपके नुकसान और आपके फ़ायदे दोनों मैंने बताए। अब जो सबसे लास्ट क्वेश्चन था, आपकी मैन पावर कॉस्ट कितनी होनी चाहिए, मैं अपने एक्सपीरियंस के भी यहाँ पे बता रहा हूँ, क्योंकि cloud kitchen में हम लोग प्रॉफिट मार्जिन बहुत कम रखते हैं। हम लोग यहाँ पे 100 रुपये 150 रुपये की चीज़ें बेचते हैं, लगभग 250-300 रुपये की हम लोग एवरेज ऑर्डर लगाते हैं। तो हम लोग यहाँ पे अपनी जो कॉस्ट रखते हैं वो 18 से 20 या आप बोल दीजिए 22, 18 से 22% आप रख सकते हैं अपनी मैन पावर का। कहने का मतलब है कि अगर आप 1 लाख रुपए की सेल एक महीने में कर रहे हैं तो लगभग आपको 18 से 22 हज़ार रुपये आप अपनी मैन पावर के ऊपर खर्च कर सकते हैं। इसमें आप भी इंक्लूड हैं, आपके फैमिली मेम्बर भी इंक्लूड हैं। पर ऐसा मत कीजिएगा कि अगर आप भी बैठे, आपके फैमिली मेम्बर भी आके बैठ रहे हैं और आप अपनी सैलरी भी लगा रहे हो और उनकी सैलरी भी लगा रहे हो, तो यहाँ या तो फिर होगा कि अगर आपके फैमिली के 2 मेंबर आके काम कर रहे हैं तो उनको दूसरा काम करना पड़ेगा और आपको उस बंदे को वहाँ से हटाना पड़ेगा जिसको कि ऑलरेडी आप सैलरी पे कर रहे हो। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है। तो 18 से 22% एक हम लोग अजम्पशन लगाते हैं कि इतनी आपकी मैन पावर की कॉस्ट होनी चाहिए। कुछ भी हो आप मुझे नीचे लिख के भेज देगा। मेरे cloud kitchen का कोर्स है, बहुत अच्छा चल रहा है। मैंने अब लगभग मैं सिर्फ 25 इनरोलमेंट पर वीक करता हूँ। आप भी मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं उस कोर्स के लिए। बाकी अगर आपके दिमाग में cloud kitchen से लेके कुछ भी क्वेश्चंस हो तो मुझे व्हाट्सअप पे आप लोग लिख के भेज सकते हैं। बाकी आप यूट्यूब पे भी नीचे मुझे डाल दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।